Welcome to my new vlog and welcome to my channel. और आज है diwali, मतलब मीन्स बड़ी diwali. और ये देखिए डेकोरेशन हो ही रहा है, मैं कर रही हूँ। काफ़ी आज लेट हो गया डेकोरेशन करते करते, तो सब कुछ बस अभी अभी थोड़ा ये जैसा कि दिख रहा है, थोड़ा सा मैंने डेकोरेशन किया और ये देखिए सब कुछ फैला हुआ है। तो बस मैं ये धीरे धीरे कर रही हूँ और आगे आपको ले चलती हूँ कि मैं diwali का डेकोरेशन कैसे करती हूँ।
तो गाइस कंटिन्यू हम लोग डेकोरेट कर रहे हैं और ये हमारा फ्रंट गेट घर का, जिसमें हस्बैंड और बेटा दोनों ही लगा हुआ है, लगे हुए हैं फूल माला में। तो ये मैंने आंगन में थोड़ा सा अपना डेकोरेट किया है, थोड़ी सी रंगोली बनाई, बहुत ज़्यादा तो नहीं बनाई है। तो आप बताइएगा आपको रंगोली कैसी लग रही है, कुछ कलर्स यूज़ किए हैं। और जो ये दिए रखे हैं वो मैंने सोचा रात में जलाऊंगी diwali की, क्योंकि diwali के दियों की अपनी अलग ही रोशनी होती है। और पापा जो है मुहूर्त के अकॉर्डिंग अपना पूजा कर रहे थे, स्टार्ट कर दी थी, पहले हम लोगों ने की, उसके बाद घर के जेंट्स कर रहे थे पूजा। तो ये मैंने यहाँ का भी शूट किया है, जिसमें गणेश, लक्ष्मी, कुबेर जी और जो जो भगवान जी लगते हैं, गाय, शेर, वो सब मैंने रखे हैं, क्योंकि यही गाय शेर फिर हलछठ और बहुरा चौथ में यूज़ किए जाते हैं। ये गर्वित घंटा लेकर के बजा रहे थे, क्योंकि स्पेशली इनको काफ़ी मज़ा आती है। और मैं थोड़ा सा वीडियो क्लिप बना रही थी और पूरे फैमिली मेम्बर्स, पापा, मम्मी और गर्वित और हम सभी आरती कर रहे थे बराबर लक्ष्मी जी की और गणेश जी की, क्योंकि आज तो लक्ष्मी जी और गणेश जी का ही दिन है, तो उन्हीं की आरती हम लोग गा रहे थे और हम लोगों ने फटाफट पूजा की। इसके बाद मैंने शंख भी बजवाया। शंख होने के बाद ये रस्म होती है diwali पे हमारे के यहाँ, आपके यहाँ भी I hope होती होगी। छोटे बड़े एक दूसरे को टीका लगा करके कुछ दान दक्षिणा दी जाती है और मीठा खिलाया जाता है। इसके बाद हम लोगों ने गेट के बाहर पटाखे दगाए, जिसके लिए गर्वित मॉर्निंग से ही बहुत ज़्यादा परेशान थे। काफ़ी उनको क्रेज़ रहता है पटाखों का और उनको और किसी चीज़ का हो ना हो इंतज़ार, बस पटाखों का रहता है। तो घर के बाहर हम लोगों ने कुछ अनार हो गए, रॉकेट्स वगैरह हो गए, वो दगाए थे। उसके बाद हम लोग छत पर आ गए, क्योंकि ये भी बोला जाता है कि घर की छत पे भी शगुन किया जाता है पटाखों के लिए। तो इस बार हम लोगों ने ऐसे पटाखे नहीं दगाए, ऐसे दगाए जो कि आसमान में जा कर के ही उसका आ, आ, मतलब जो भी चिंगारी हो वो हो, क्योंकि टाइल्स अभी लगे हुए थे तो मैंने मना कर दिया था कि नहीं, छत पे ऐसे कोई भी पटाखे नहीं दगाओ जिससे टाइल्स में प्रॉब्लम आ जाए। तो ये देखिए, जिसमें एक ऐसा पटाखा लाए थे हस्बैंड जिसमें तीस तरीके के रॉकेट्स होते हैं, जो आसमान में जा कर के काफ़ी अच्छा लग रहा था। ये फर्स्ट टाइम मैंने देखा है। तो ये देखिए, मैंने इसका भी क्लिप बनाया है। इसमें कम से कम थर्टी रैकेट्स थे जो कई कलरफुल थे, जो काफ़ी देखने में अच्छा लग रहा था।
तो गर्वित तो काफ़ी इंजॉय कर रहे थे और साथ में हम लोग भी इंजॉय कर रहे थे, बट पटाखे दगाने का काम हस्बैंड का होता है और हम लोग <laughs> दूर से ही दर्शक बने देखा करते हैं। तो ये आतिशबाजी लगभग सभी लोगों ने ही देखी होगी, लेकिन मैंने फिर भी ये वीडियो क्लिप डाली और अनार वगैरह गर्वित ने कहा कि नहीं पापा एक साथ रख करके इसको ब्लो करेंगे। तो ये देखिए एक साथ उन्होंने ही सजाए थे गर्वित ने और दूर से ही हम लोग देख रहे थे। और हालांकि जबकि बैन लगा हुआ है, सरकार ने बैन लगाया हुआ है इस चीज़ के लिए, बट फिर भी मार्केट में पटाखे मिल रहे थे और लोग अपने घरों में दगा रहे थे। वैसे बिन पटाखे की diwali अच्छी भी नहीं लगती है। तो आफ्टर diwali सेलिब्रेशन हम लोग रात में मतलब जो हम लोगों ने दिए रखे थे अपनी रंगोली पे, मैंने उसकी भी थोड़ी सी video बनाई। ये तो मॉर्निंग का था, ये इवनिंग का। और नेक्स्ट डे फिर ये गोवर्धन पूजा है, जिसका मैंने थोड़ा सा वीडियो क्लिप बनाया था। ये पूजा हो चुकी थी और मम्मी ने सारा गोवर्धन का जो है अल्पना बनाई थी, गाय के गोबर से बनाई जाती है। और ये फरा रखा हुआ है जो मौन होकर के खाया जाता है। तो इसके बाद सुहाग ली जाती है, सुहाग लेने की बारी तो बस मम्मी सुहाग ले रही थी। इसके बाद मैंने भी सुहाग वगैरह लिया और अच्छे से गोवर्धन की पूजा हुई। और इस दिन तो आपको पता ही है काइट उड़ाई जाती है। तो गर्वित को एक छत पे काइट भी मिल गई थी, वो ला करके मेरे को दिखा रहे थे कि मम्मा ये मुझे काइट मिली है, बट अनफॉर्चुनेटली वो उड़ा नहीं पाते हैं, कोई एक बड़ा हो साथ में तो वो उड़ा पाते हैं। बट हस्बैंड का उस दिन ऑफिस खुला हुआ था तो ऑफिस चले गए थे, बस वेट कर रहे थे कि पापा जितनी जल्दी आए मैं उनके साथ फ्लाई करूं। और आज है भैया दूज। छत पे इतनी ज़्यादा तेज़ धूप थी कि मैंने सही से वीडियो क्लिप मतलब थोड़ा सा बनाने में दिक्कत हो रही थी तो मैंने नहीं बनाया। और जितना मैंने बनाया वो मैं आपको शेयर कर रही हूँ। तो ये पूजा होने के बाद डाल वगैरह के पत्ते कुछ तोड़े जाते हैं और नांगा जाता है इसको, तो वो बस करने के बाद हम दोनों लोगों ने, मम्मी और मैंने सुहाग लिया। सुहाग करने के बाद तो ये रही हमारी भैया दूज की पूजा। I hope आपको मेरा ये video अच्छा लगा होगा। तो आ, मिलते हैं नेक्स्ट video एंड रील के साथ में। तब तक के लिए जय श्री राधे और टेक केयर योर सेल्फ। और मैं पूजा करने के बाद नीचे आ गई, बट पीछे से काफ़ी नॉइज़ आ रहा था इसलिए मैंने म्यूट कर दिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट video. I hope आपको video अच्छा लगा होगा। बाय।